नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी और राहत भरी खबर जो है सामने आई है। तो क्या खबर सामने आई है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि अब तीन सिलेंडर फ्री गृहिणी सुविधा उज्ज्वला योजना के तहत तोहफा। तो सरकार द्वारा बड़ा तोहफा जो है बजट में दिया गया है कि अब तीन सिलेंडर जो है फ्री गृहिणी सुविधा उज्ज्वला योजना के तहत जो है ये तोहफा जो है सरकार द्वारा दिया गया है। तो मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर द्वारा वर्ष 2022 से 23 के लिए जारी किए गए बजट में गृहिणियों को राहत दी गई है। सरकार गृहिणियों को गैस का नया कनेक्शन लेने पर अब तीन सिलेंडर मुफ्त देने वाली है। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने बजट पेश करते हुए कहा कि उज्ज्वला योजना का विस्तार करते हुए गृहिणी सुविधा योजना शुरू की, जिसके तहत हमने हिमाचल को धुआं रहित प्रदेश घोषित कर दिया है। मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि दोनों योजनाओं ने जो है के लाभार्थियों को कनेक्शन के समय उपलब्ध करवाए गए मुफ्त सिलेंडर सहित तीन निःशुल्क सिलेंडर उपलब्ध करवाए जाएंगे। नए कनेक्शन पर एक वर्ष में तीन फ्री सिलेंडर मिलेंगे। जिन्हें जिन्होंने पुराने कनेक्शन के साथ जो है एक सिलेंडर लिया हो उन्हें दो अतिरिक्त निःशुल्क सिलेंडर जो है मिलेंगे। 2022 से 23 में इसके लिए 70 करोड़ रुपए व्यय किए जाएंगे, जो कि पिछले वर्ष की तुलना में 50 करोड़ रुपए अधिक हैं। 11 जगहों पर होगी अनाज की खरीद। वहीं वर्तमान में अनाज की बिक्री के लिए कोई भी विशिष्ट मंडी उपलब्ध नहीं है। प्रदेश में होने वाले अनाज को पड़ोसी राज्यों में बिक्री के लिए भेजने में मुश्किलें आई। प्रदेश में आगामी रबी सीजन में 11 स्थानों पर आधा अनाज की जो है खरीद शुरू कर दी जाएगी। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।